क्योंकि भाजपा मुद्दा विहीन हो चुकी है, राम कभी उन्माद के रास्ते नहीं जा सकते हैं, क्योंकि ताड़का के जो वंशज हैं, वही लोग आज ज़्यादा परेशान हैं। राम के जो लोग मानने वाले हैं, वो मर्यादा में बंधे होते हैं। और यही कारण है कि भाजपा जनता को मानव और मानव के बीच में नफरत भरना चाहती है, धर्म और धर्म के बीच में लड़ाना चाहती है। राम के प्रति निष्ठा है, राम के सवाल पर तो कभी उन्होंने नहीं कहा। ग्रंथ में कुछ पंक्तियों के सवाल पर अपनी मंशा बताई है। संविधान भी कहता है कि सभी धर्मों का आदर होनी चाहिए और हम सभी धर्मों का आदर करते हैं। किसी की भावना जहां निहित है उससे अलग हम हो ही नहीं सकते। जो लोग भाजपा में रह कर के आए हैं वो हम पर भाजपा का सानिध्यता का आरोप नहीं लगा सकते हैं।
नमस्कार, मैं अदिति सिन्हा और आप देख रहे हैं IVTV. बिहार में राजनीति पूरी तरह से गर्म हो गई है चंद्रशेखर जी के एक बयान के बाद। डॉक्टर चंद्रशेखर जो कि बिहार के शिक्षा मंत्री हैं, उनके द्वारा रामचरितमानस के छंद को गलत बताया गया और उसके बाद से लगातार ये देखा जा रहा है कि mahagathbandhan की जो पार्टी है साथ में उनके भी कई नेता सामने आकर चंद्रशेखर जी के बयान को गलत बता रहे हैं और ये कहते नजर आ रहे हैं कि इस पर राजद को एक्शन लेना चाहिए, tejaswiyadav को स्वयं आगे आकर एक्शन लेना चाहिए। ऐसे में tejaswiyadav ने भी बीते कल मीडिया से बातचीत की, लेकिन चंद्रशेखर जी को लेकर कोई भी बयान देते tejaswiyadav नहीं नजर आए। उन्होंने साफ तौर पर यह कहा कि भाजपा की ऐसी मानसिकता है, भाजपा इस तरह की राजनीति करती है, भाजपा राम के नाम पर, रहीम के नाम पर राजनीति गलियारे में लगातार लहर बनाई रहती है। वैसे में आज हम राजद कार्यालय में हैं और हमारे बीच मौजूद हैं शक्ति सिंह यादव जो कि rjd के प्रवक्ता हैं। उनसे जानेंगे कि उनका क्या कुछ कहना है इस पर।
रामायण में सबकी आस्था है, रामायण ग्रंथ है और जब कोई आस्था का केंद्र होता है तो आस्था के खिलाफ मानव नहीं जाता। और संविधान जिस देश का पवित्र ग्रंथ है, जिसने हम अधिकार दिया, संविधान भी कहता है कि सभी धर्मों का आदर होनी चाहिए और हम सभी धर्मों का आदर करते हैं। किसी की भावना जहां निहित है उससे अलग हम हो ही नहीं सकते। लेकिन आपने जो सवाल खड़ा किया कि भारतीय जनता पार्टी इन दिनों मुद्दा विहीन हो चुकी है, रोजगार के सवाल पर, विकास के सवाल पर, पलायन के सवाल पर, महंगाई के सवाल पर, देश में बढ़ती अर्थव्यवस्था की जो किल्लतें हैं उसके सवाल पर, गिरती अर्थव्यवस्था है उसके सवाल पर, पड़ोसी मुल्कों से रिश्ते खराब हैं उसके सवाल पर, चारों तरफ से भारतीय जनता पार्टी भद पिट चुकी है। और यही कारण है कि भाजपा जब मुद्दा विहीन हो चुकी है तो वो अलगाववाद का रास्ता देखना चाहती है देश के अंदर में।
जनता को मानव और मानव के बीच में नफरत भरना चाहती है, धर्म और धर्म के बीच में लड़ाना चाहती है। पर भगवान राम जो मर्यादा के प्रतीक हैं, वो उन्माद के रास्ते को कभी नहीं पकड़ सकते, उन्माद के रास्ते राम नहीं जा सकते। राम वो राम है जो दलित के घर, सबरी के घर जाकर के जूठा बैर खाते हैं, निषाद राज को सरजू को पार करने के क्रम में गले लगाते हैं, सुग्रीव सहित हनुमत लाल जी सहित सभी बांदरी सेना को लेकर के छाई अधिनायकवाद जो लंका में थी उसको समाप्त करते हैं। वो राम उन्माद के रास्ते कैसे जाएंगे? उन रास्तों में कोई एक भी व्यक्ति नहीं थे ऐसा व्यक्ति जो धर्म का पैरोकार आज मान रहे हैं, उनके वंशावलियों में से कोई आदमी भगवान राम के साथ नहीं गए थे। लेकिन अकबर के काल में, अकबर के समकालीन में कुछ रचनाकारों ने जो रचना की, कोई भी अगर दोहा, कोई भी चौपाई, कोई छंद अगर मानव मूल्यों को खंडित करने का इशारा भरता हो तो उसकी व्याख्या एक बार हो ही जाती है, और जब व्याख्या होती है तो उसके तर्क संगत चीजें खुल करके भी आती है। दो बातें एक साथ नहीं हो सकती है। कोई अगर ये कहता है पूजा हो विप्र सिलगुण हीना, शुद्ध न पूजे चतुर परमीना, तो स्वाभाविक तौर पर व्याख्या सामने खड़ी हो जाती है। इसका मतलब ये नहीं कि रामायण ग्रंथ से हमारा निष्ठा खत्म हो गया। रामायण के प्रति, राम के प्रति निष्ठा है। राम के सवाल पर तो कभी उन्होंने नहीं कहा। ग्रंथ में कुछ पंक्तियों के सवाल पर अपनी मंशा बताई। हम तो रोम रोम में राम हैं, सर्वत्र हैं, सर्वज्ञ हैं, सब में, हम में, आप में, खड़े खम में हैं। तो भारतीय जनता पार्टी उन्माद का रास्ता देखना, क्योंकि भाजपा मुद्दा विहीन हो चुकी है। राम कभी उन्माद के रास्ते नहीं जा सकते हैं, क्योंकि ताड़का के जो वंशज हैं वही लोग आज ज्यादा परेशान हैं। राम के जो लोग मानने वाले हैं वो मर्यादा में बंधे होते हैं। राम मर्यादा के प्रतीक हैं, एक अच्छे नागरिक हैं, जन भावना का ख्याल करने वाले थे, एक आरोप लगने के बाद परित्याग कर देते हैं, वो राम हैं। इसलिए राम जो है कन कन में है, राम में तो सब लोग रमे हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेता नरेश अग्रवाल ने राम की तुलना शराब रम से की थी। माता जानकी की तुलना नहीं हम कहना चाहते हैं, क्या क्या बोल गए थे उससे की थी। क्या भाजपा उसमें चुप क्यों थी? बापू के हत्यारे को महिमा मंडित करने वाले गोडसे को प्रज्ञा ठाकुर क्या कार्रवाई किए प्रधानमंत्री? क्या थे इसके प्रधानमंत्री बताएं हमको।
जी जी, ऐसा है सर कि एक तरफ जब बात ये निकल रही है तो उपेंद्र कुशवाहा जी की तरफ से, jdu की तरफ से ये कहा जा रहा है कि राजद जो है वो सेटिंग में है भाजपा के साथ, इसलिए इस तरह की बयानबाजी निकल कर सामने आ रही है।
बयानवीरों के, कोई भी बयानवीर, किसी दल के बयानवीर के पास जनता की पूंजी नहीं है। जनता की पूंजी आदरणीय लालू प्रसाद जी, आदरणीय nitishkumar जी के पास है और जनता के विश्वास इन नेताओं के साथ है।
जी जी।
अब सवाल ये उठता है, भारतीय जनता पार्टी से राष्ट्रीय जनता दल का कोई पुरातन नाता रहा है क्या? जो लोग भाजपा में रह कर के आए हैं वो हम पर भाजपा का सानिध्यता का आरोप नहीं लगा सकते हैं।
अच्छा, मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि उपेंद्र कुशवाहा जो भाजपा में रहकर आए हैं वो आपके राजद के ऊपर भाजपा में
हमने किसी का, मैं किसी का नाम नहीं लेता। हमने सवाल ये किया कि भाजपा के साथ उनके शासन में शासन का हिस्सा बनकर के काम करने वाले लोग अगर हम पर भाजपा को सहायता पहुंचाने का आरोप लगाएंगे तो हास्यास्पद होगा, जनता भी थूकेगी।
जी जी।
अब जिनको अपना रास्ते एक्सक्यूज ढूंढना है, बहाने ढूंढने हैं, तो अलग-अलग चीजें वो व्याख्या कर जाते हैं।
जी जी।
वो उनकी अंदर जो व्याकुलता है उसका प्रकटीकरण हो जाता है। तो व्याकुल होता है जब आत्मा, किस रूप में, कब, किन परिस्थितियों में कब प्रत्याग करें, वो लोग कभी-कभी कुछ बोल जाते हैं।
जी। jdu के कई नेता हैं जो सर, वो विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं राजद के खिलाफ या फिर चंद्रशेखर जी के खिलाफ, तो क्या nitishkumar ने उन्हें खुली छूट दे दी है ये विरोध प्रदर्शन करने के?
उन्हें राजद के खिलाफ किसी जदयू के साथी ने कोई विरोध नहीं किया। सवाल एक आस्था से जुड़ी हुई चीजों पर, जिसकी व्याख्या गोदी सेठ के चहेते लोगों ने गलत रूप से किया।
जी। जी।
गोदी सेठ के चहेते लोगों ने राम का विरोध बता दिया, रामायण का विरोध बता दिया, जबकि सच है कि एक दोहे के संदर्भ में, चौपाई के संदर्भ में, एक चौपाई के संदर्भ में की गई व्याख्या को पूरा देश का मीडिया कोई काम है? देखे रोजी रोटी पर चर्चा करते हुए, नौकरी पर चर्चा करते हुए, बेरोजगारी पर चर्चा करते हुए, अग्निवीर थोप दिया, चर्चा हुआ, पूरे देश में आग लगी हो गई। एस टी एस सी कानून के तहत खिलवाड़ किया भारतीय जनता पार्टी, देश भर में आगजनी हुआ को देखे चर्चा किया। उसके पक्ष में लोग गोदी सेठ के जो जितने भी उनके किराए पर हैं, गोदी सेठ के किराए पर काम करने वाले लोग तो इसी तरह के वक्तव्य देते हैं।
जी जी। तो जो कुछ भी फ़िलहाल सर चल रहा है उसमें जो गलियारे में अभी सनसनी बनी हुई है, लगातार ये सवाल किया जा रहा है, jdu के उपेंद्र कुशवाहा ने भी ये सवाल किया था, वो सुधाकर सिंह के समय से ही ये बोलते नजर आ रहे हैं कि सुधाकर सिंह की बयानबाजी पर पहले तो खुद राजद को एक्शन लेना चाहिए, tejaswiyadav को एक्शन लेना चाहिए, और उसी बीच चंद्रशेखर जी का बयान आ जाता है, फिर वो उस पर एक्शन की बात करने लगते हैं। लेकिन tejaswiyadav खुद इस पर कुछ भी नहीं कह रहे हैं, क्योंकि उनका कहना है कि जो आपने अभी बोला कि मीडिया इस चीज़ को गलत तरीके से दिखा रही है, चंद्रशेखर ने कुछ भी गलत नहीं बोला है।
देखिए, जदयू के नेता अगर कुछ बोलते हैं तो जदयू नेतृत्व खुद संज्ञान लेने के लिए सक्षम है।
जी।
राष्ट्रीय जनता दल के अंदर में कोई दल के नीति सिद्धांत कार्यक्रमों के विरुद्ध, सरकार के निर्णयों के विरुद्ध, सरकार के नीतियों के विरुद्ध कोई बोलता है तो राजद नेतृत्व निर्णय लेने के लिए सक्षम है।
जी, लेकिन ये ये नहीं दर्शा रहा सर कि mahagathbandhan में फूट होती जा रही है, mahagathbandhan
तो भाजपा चला रही है, कभी प्रधान, कभी नीतीश जी को उपराष्ट्रपति बना रहा था, कभी गवर्नर बना रहा है, कभी केंद्रीय मंत्री बना रहा है। जब से mahagathbandhan बनी है, मानव व्याकुलता के प्रकाष्ठा पर पूरी मीडिया पड़ गई है जो गोदी सेठ के लोग हैं।
यानी कि ये पूरा किया धरा बस भाजपा का है इसमें।
बिल्कुल बस एक सगुफा है अपने मूलभूत समस्याओं से, बढ़ते हुए तेजस्वी के कदम से, mahagathbandhan सरकार के निर्णयों से, दवाई के क्षेत्र में, अस्पताल के क्षेत्र में, कार्यक्रमों के क्षेत्र में, विकास के क्षेत्र में बढ़ते हुए कदम भारतीय जनता पार्टी की नींद जो है हराम कर दी है, तो उसी का नतीजा है।
जी जी सर, मेरा एक आखिरी सवाल ये होगा कि ये जो इस तरह की बयानबाजी चल रही है राजद की तरफ से हो या फिर jdu की तरफ से हो, क्या ये भाजपा को और मुद्दा देने का काम नहीं किया जा रहा है? उनको एक पिच तैयार करके दिया जा रहा है कि आप आके भाषण दीजिए।
कोई मुद्दा, अरे कोई मुद्दा नहीं, इतने हम लोग बयान देते हैं विकास कहाँ कोई उठाता है मीडिया? मीडिया तो ही, मीडिया कोई काम है। मीडिया को कभी देखे हैं बिहार के हित में कंपेन चलाते हुए कि बिहार को विशेष सहायता मिल जाए, विशेष दर्जा मिल जाए नौकरियों के सवाल पर? देखे हैं कभी? भारतीय जनता पार्टी के पाप को ढकने के लिए और उन्माद, उन्मादी जैसे मुद्दों को उठाने के लिए कि बने हुए लोग हैं। कोई कुछ कह रहा है कि कोई कुछ बोल रहा है कि एक तुलसी सब पर भारी, कोई कुछ बोल रहा है। अब क्या करिएगा? वाल्मीकि कृत रामायण और तुलसी कृत रामायण की अगर चर्चा करेंगे तो बड़ा फिर कई सवाल खड़े हो जाएंगे। ये तो अकबर के समकालीन लिखी गई रचना है, रचनाकारों ने अवधि की है, लेकिन वाल्मीकि कृत रामायण को उठा करके देखिए फिर कई विसंगतियां सामने आ जाएगी, फिर ये व्याकुल हो जाएंगे। अगर हम स्वयंभू की चर्चा कर जाएंगे तो फिर परेशान हो जाएगी भाजपा।
जैसा कि आपने शक्ति सिंह जी को सुना, उन्होंने साफ तौर पर ये बताया है कि ये बस भाजपा की रणनीति है। जैसा कि कल tejaswiyadav भी यही बोलते नजर आए थे कि ये भाजपा का सब किया धरा है, वो एक विवाद खड़ा कर रही है क्योंकि भाजपा के पास और कोई मुद्दा नहीं है, भाजपा के पास अपनी ओर से और कुछ दर्शाने को अब बचा नहीं है, तो भाजपा इस चीज़ की राजनीति कर रही है और इस तरह से विवाद खड़ा कर रही है। इस खबर में इतना ही, बाकी खबरों के लिए बने रहे IVTV के साथ। कैमरा पर्सन हीरा के साथ मैं अदिति सिन्हा, IVTV पटना। धन्यवाद।
Tufcon XT600 HCR TMT Rebar। अब इंडिया बनेगा एक्स्ट्रा टफ। घर को बनाना है एक्स्ट्रा टफ।
टफकॉन XT के साथ।